फूल के उपर सब आ गया बड़ा बड़ा कितना चल दिख रहा है जिहार का मसभूर खाना उसका नाम है लिट्टी और चोखा हल्दी और अचार यह जो मिल्चा का अचार होता है हलो दोस्तों नमस्कार एक्टेस काजल यूफिसल में आप सभी क्या स्वागाते आप लोग कैस हैं मैं उमीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो कमेंट करके जुरू बताइएगा दोस्तों और अगले वीडियो में आप लोग को देखने की मिलाते देखिए अभी थोड़ा थोड़ा अभी मतलब सूजा हुआ है एक चोटा एक बड़ा दिख रहा है तो हमारे हमारे हां बीहार के लोग जो सब कोई जानते हैं पर जो हमारे चानेवाले उपी से हटएं से भी मतलब जहां से भी देख रहे हैं दोस्तों आप लोग को आज बहुत खास है वीडियो में आप लोग जो आप लोग जनना चाहते हैं तो मैं आप लोग को ज़रू बताऊंगे तो दोस्तो अभी है तो दोस्तो मैं लीटी चोखा बनाने जा रही हूँ तो आप लोग हमारे पुलोग में ऐसे बने रही है कैसे कैसे बनता है क्या क्या उसमें पढ़ता है सब कुछ मैं दिखाऊंगी तो ऐसे हमारे बुलोग में बने रही है और फिर चलिए आप लोग लीटी चोखा देखिए कैसे बनता है आप लोग भी का यह टेस्ट करें तो चलिए दोस्तों दिखा रही हूं कि लीटी में क्या क्या डाला जाता है कैसे उसको त्यार करके बनाय जाता है यार के राष्ट या खान आप लोग ऐसे विलोग में बने रही है चलिए आप लोग दिखाती हूं कि छे कमरा से का चीजिस में पड़ता है जूंकर को दिखा यह पियाज हारा मर्चा लासुन उसके बाद जमाईंग और जीरा और और उसका तेल चाहिए आप लोग काट के डाली हूं और जीरा बुखका है तो अब इसको आप लोग अपने हिसाब से हर चीज डाल सकते हैं कैसे खाना है आप लोग ऐसे खाते तीफ मीठ अब इसको मैं कुए तरह से अच्छे से इसको फेटके फिर आप लोग रिखाती है तो देखिए दोस्ता ऐसे इसको त इसके बार अच्छे से बेहता है तो दोस्तों देखिए तरीके से इसमें चाना का सुत्वी डाल के और मिलाचुकी हूं अच्छे से यमारे त्यार हो चुका है अब इसको कैसे भरा जाता है कि अप लोग भर के मैं दिखा रही हूं तब तक ऐसे हमारे बॉलेक में आरे गायों देखिए दोस्तों आता तो सान दी हूँ और लोईया भी कड़ चुगा है और कैसे भरा जाता है आप लोग देखिए वैसे लोईया बना के उसमें हिसाब से भरा जाता है इन्टेक में हिसाब कुर्वर दिये जाएगा तो राटा गांगे वैसे भरा जाता है देखिए ऐसे ही भरा जाता है सिरे दोस्तों भर लूँ उसके बाद आप लोग देखाती हूं कैसे फिर बनता है देखिए दोस्तों अभी लीटी तो बन चुका है अभी पानी में जारी में डालने बल जाएगा उसके बाद इसको छेयों का जाएगा तेल में भी डालके बनता ऐसा बात नहीं है अभी यह और भी है हो जाए उसके बाद से डालूँ में अब देखिए इसी तरह पानी में इसको उबाला जाएगा खुब अच्छे तरीके से हो जाएगा उसके बाद फिर निकाला जाएगा तो आप लोग वीडियो के साथ बने र देखिए दोस्तों कितना अच्छे तरीका से लीटी हमारा उसिना चुका है और अभी जार इसको छेमकने से छेमक दिया जाता है ना सर्सों से और जीरा से तो बहुत अच्छा जाएगा तो दोस्तों आप लोग देखें लीटी के सब किसी का अपना अपना पसंद होता है मारे घर जेसे हम लोग खाते हैं वैसे आप लोग आप लोग को दिखा रही है और हर किसी का अलग अलग तरीका होता है बनाने का और लीटी तो अभी तल रहा है और चोखा बनाने जारी टमाटर का बहुत अच्छा लगता उसके तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों से उम्मीद करती हूं अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरू किजिएगा और शेयर साथ में लाइक भी करिएगा और ऐसे अपना प्यार दुलार बनाए रखिए और हमारे यहां का बिहार का लीटी चोखा बहुत मसुहूर है तो आप लोग देखें कैसे बनता है और खागी भी चेक करिएगा एक बार कैसा लगता है उसके बाद फिर आप लोग कमेंट में बताईएगा तो फिर मिलती हूं दोस्तों अगले बलोग में और जो हमारे चैनल पर नए हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों अभी लाइट नहीं है गर्मी बहुत जादा हो रहे है यह जारी चोखा बनाएं टमाटा का है रगती हूं दोस्तों बाई बाई